हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए न्यू बॉर्न baby cap बनाना सिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने दस इंची का कपड़ा लिया हुआ है। ये दोनों ही तरफ तरफ से दस इंची है। आप इसको इस प्रकार से एक साइड में कोने से कट कर लें, डबल में फोल्ड करके। ये इसकी ऊपर की साइड है, ऊपर की साइड से और यहाँ बीच में थोड़ा सा कट लगा लें ताकि बीचों बीच आपको मार्क लगा हुआ मिलेगा। अब देखिए, बच्चे के मुंह के अकॉर्डिंग आप करीब नौ या दस इंची का ही कपड़ा ले लें। तुरंत के बच्चे का मुंह कितना होता है, छोटा सा ही होता है, इसलिए इतनी सी पट्टी आपको कट कर लेनी है। ये देखिए, मैंने दस इंची की पट्टी कट कर लेती हूँ। यहाँ से मुझे दो पट्टी कट करनी होंगी। एक पट्टी मुझे थोड़ी छोटी की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं बाद में उसको छोटा कर लूँगी। ये देखिए, इस प्रकार से मैंने दो पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब इस पट्टी को देखिए, इतनी बड़ी पट्टी है ये, यहाँ बीच में इसमें भी मार्क कर लेते हैं। इसको सीधा रख के नीचे की साइड से हम इसमें प्लेट्स लगाना शुरू करेंगे और जो मार्क किया था उस जगह तक मुझे आधा कपड़ा कवर कर देना है। ये देखिए, ऐसे ही इस साइड को भी पूरा कवर कर देना है। अभी मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये लग चुका है। अब मैं इस पट्टी को दूसरी बार फोल्ड कर देती हूँ और इसको बहुत ही फिनिशिंग के साथ हम जॉइंट कर देंगे। बहुत ही अच्छा गोल cap बन के रेडी होगा, लेकिन ये बिल्कुल ही न्यू बॉर्न baby cap है। देखिए, दूसरी पट्टी को थोड़ा छोटा कर लेती हूँ मैं और नीचे की साइड में भी बीच में एक दो प्लेट्स आपको लगाने होंगे अगर आप cap की गुलाई बहुत ही परफेक्ट चाहते हो तो। ये देखिए, यहाँ से भी मैंने मार्क किया हुआ है, तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा बैठ रहा है ना, उसका मैं बीच में प्लेट्स लगा दूँगी। ये देखिए, ये भी पट्टी मैंने जॉइंट करके रेडी कर दी है। और अब मैं इसमें बांधने के लिए दो डोरी लगा देती हूँ। कुछ भी नहीं, आप आराम से एक cap बना सकते हो, लेकिन प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। ये देखिए, दोनों ही cap मैंने न्यू बॉर्न baby के लिए बनाए हुए हैं।